हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा लो बीपी की तीन बेस्ट दवाएं, जो बहुत लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर कोई बीपी लो की बेस्ट दवा बताइए और बहुत ही सस्ती बताइए, क्योंकि बीपी लो की जो गोलियां आती हैं वो बहुत ही महंगी आती हैं। तो आज मैं यही आपको बताऊंगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आजकल बहुत लोगों में हाई बीपी और लो बीपी की प्रॉब्लम देखी जाती है। हर सौ में से बीस लोगों को ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट देखने को मिलती है, जिसमें जिन लोगों को हाई बीपी की प्रॉब्लम होती है उनकी दवा बहुत ही आसानी से उन्हें मिल जाती है और बहुत सस्ती भी मिलती है। जैसे कि Telma forty M G, Telmikind, Telmikind forty M G, amlodipine, amlodipine five M G, Amplip या फिर और भी कई ऐसी दवाइयाँ हैं जो बहुत ही सस्ती सौ रुपये के अंडर में आपको आसानी से मिल जाती हैं। लेकिन लो बीपी की गोलियां जल्दी आसानी से नहीं मिलती हैं, ये मार्केट में ही बहुत कम होती हैं। बहुत मेडिकल स्टोर पे तो ये मिलती ही नहीं है। और मैं आपको बताना चाहूँ, जिन मेडिकल स्टोर पे ये मिलती है वहाँ महंगी भी होती है। तो आज मैं आप लोगों को तीन बेस्ट मेडिसिन बताऊंगा लो बीपी के लिए, जो कि बहुत सस्ती और किफ़ायती भी होंगी। साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा उन दवाओं को कैसे लेना होगा, उन दवाओं को आप कहाँ से खरीद सकते हैं और ये जो दवा है किन्हें नहीं लेना चाहिए। साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि बीपी लो के क्या कारण हैं, क्यों बीपी लो होता है और बीपी लो के क्या लक्षण हैं, जिससे आप पहचान सकते हो कि बीपी की प्रॉब्लम हो रही है और वो भी लो बीपी की। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो आप लोग वीडियो शुरू से एंड तक जरूर देखें, क्योंकि जो तीन बेस्ट दवाई मैं बताऊंगा उसमें से एक भी दवा आप मिस करते हो तो हो सकता है कि पूरी नॉलेज आपको ना मिल पाए। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत में करता हूं कि बीपी लो के आखिर कारण क्या है, क्यों लोगों में बीपी लो की प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। देखो, बीपी लो के कई कारण हैं, उनमें से ही मैं पहला कारण बताता हूं। जिन लोगों के शरीर में पानी की कमी होती है, पानी वो बहुत कम पीते हैं, जिसके कारण शरीर में पानी की कमी होती है, इसके कारण बीपी लो होता है। और जिन लोगों के शरीर में खून की कमी होती है तो खून की कमी के कारण भी बहुत लोगों को बीपी की प्रॉब्लम देखी जाती है। या फिर किसी को दिल की बीमारी होती है तो बीपी की प्रॉब्लम देखी जाती है, या फिर किसी को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होती है। जी हाँ, जिन लोगों को शुगर की प्रॉब्लम होती है उनको काफ़ी ज़्यादा बीपी लो की समस्या देखी जाती है। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम होती है तो थायराइड की वजह से भी बीपी लो की समस्या होती है और बहुत लोगों के शरीर में कमजोरी, थकावट महसूस होती है, इस कारण भी बीपी लो होता है। बीपी लो होने के बहुत सारे कारण हैं, लेकिन जो मेजर कारण है वो मैंने आपको बताए हैं। इसी कारण से ज़्यादातर बीपी लो होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे पहचान सकते हैं कि किसी को बीपी लो हो रहा है या किसी फैमिली मेंबर को हो रहा है, कैसे पहचान सकते हैं आप। देखिए, अगर किसी को बीपी लो की प्रॉब्लम होगी तो उनमें कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं, जैसे कि जब वो बैठ के खड़े होंगे तो तुरंत उनके आगे जो है ना अंधेरा सा हो जाता है, तो ये बीपी लो के लक्षण हैं। या फिर बहुत लोगों को चलते चलते चक्कर आने लगते हैं या बैठे बैठे भी चक्कर आने लगते हैं, ये भी बीपी लो की लक्षण है। और बहुत लोगों को बहुत ज़्यादा पसीना आता है, तो जिनको पसीना ज़्यादा आता है उनका भी बीपी लो होने के पूरे चांस होते हैं। और जिन लोगों का बीपी लो होता है उनको जल्दी भूख नहीं लगती है, कुछ भी कर लें वो भूख नहीं लगती है, कहते हैं खाने का मन ही नहीं कर रहा, तो ये भी एक लक्षण है बीपी लो होने के। साथ साथ मैं आपको बता दूं, जिन लोगों की दिल की धड़कन तेज रहती है हमेशा, उन लोगों को भी बीपी लो की प्रॉब्लम होती है। ये सारे लक्षण हैं जिससे आप पहचान सकते हो कि इनको जो है बीपी की प्रॉब्लम है। जब आप बीपी मॉनिटर से चेक करोगे तो आपको दिखाई दे जाएगा कि आपका बीपी लो है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो तीन बेस्ट दवाएं हैं बीपी लो की, वो देखो, इसका इलाज बहुत ही सिंपल है। बीपी की गोली आप लोगे तो आपको कंट्रोल हो जाएगा। कुछ खान पान में भी बदलाव करिए, आयरन टॉनिक वगैरह लीजिए ताकि आपके शरीर में खून बढ़े। ज़्यादा से ज़्यादा आप पानी पीजिए, मल्टीविटामिन टैबलेट आप ले सकते हो ताकि आपके शरीर में जो है कमजोरी दूर हो। जब ये प्रॉब्लम्स दूर होंगी तो खुद पे खुद आपका जो बीपी लो है वो नॉर्मल रेंज में आ जाएगा। अगर ये करते हुए भी नहीं आता है तो आप ये गोलियां इस्तेमाल कर सकते हो जो मैं आपको बताने वाला हूँ। जो इसमें पहली दवा है उसका नाम है मिडोराइज 2.5 mg tablet. मिडोराइज 2.5 mg tablet एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में 20 टैबलेट होती है, यानी 20 टैबलेट होती है। और ये 20 टैबलेट का जो प्राइस है वो है एक हज़ार सत्तानवे रुपये, यानी one thousand ninety seven rupees only. Company इसे बनाती है टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है मिडोड्राइन 2.5 mg और ये आपको ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगा। आप चाहो तो इसे ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हो। इसे आप नोट डाउन ज़रूर कर लें या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, आपको इसे ख़रीदने में आसानी होगी। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें जो दूसरी दवा इस्तेमाल होगी उसका नाम सिपमिडो 2.5 mg tablet. सिपमिडो 2.5 mg tablet एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में 20 टैबलेट होती हैं और इस 20 टैबलेट का जो प्राइस है वो है एक हज़ार सैंतालीस रुपये, यानी one thousand forty seven rupees only. Company इसे बनाती है सिप्ला लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है मिडोड्राइन 2.5 mg, इसमें भी सेम कॉम्पोजिशन है और ये भी दवा आपको आसानी से मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी या फिर आप चाहो तो इसे ऑनलाइन परचेज भी कर सकते हो। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर इसे नोट डाउन करके ज़रूर रख लें ताकि इसे ख़रीदने में आसानी हो। अब जो इसमें तीसरी दवा है वो भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट दवा है, उसका नाम है Actiful 2.5 mg tablet. Actiful 2.5 mg tablet एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में 15 टैबलेट होती हैं और इस 15 टैबलेट का जो प्राइस है वो है छः सौ सत्रह रुपये, यानी six hundred seventeen rupees only. Company इसे बनाती है तास मेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है। इसमें भी मिडोड्राइन 2.5 mg है और ये भी आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। इसे आप नोट डाउन ज़रूर कर लें या फिर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। अगर आपको ये ऑफलाइन ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो वन एम जी या फ्लिपकार्ट हेल्थ से, ये दोनों जगह अवेलेबल है। अब मैं आपको बताता हूँ ये जो तीनों दवा हैं लो बीपी की, इनमें से अगर आप कोई टैबलेट यूज़ करना चाहते हो तो कौन सी टैबलेट कैसे लोगे। तो मैं आपको बता दूं ये तीनों टैबलेट एक ही तरह से लिया जाता है। इसको आपको करना यह है, सुबह नाश्ता करिए, नाश्ता करने के बाद आपको एक टैबलेट पानी के साथ रेगुलर लेना है। एक बात का ध्यान रखें, अगर आप कोई दवा खाते हो पहले से जो किसी और बीमारी की है तो आप उनमें और इस दवा के बीच में कुछ आधे घंटे का गैप जरूर रखें। अब मैं आपको बताता हूं कि ये दवा किन्हें नहीं लेना चाहिए। देखिए ये जो दवा है ये कोई भी अपनी मर्जी से ना लें। जिनको दिक्कत है पहले डॉक्टर से चेकअप कराएं, डॉक्टर अगर रिकमेंड करते हैं तो इसे इस्तेमाल करिए, ऐसे इस्तेमाल करना सही नहीं होगा। अब मैं आपको बताता हूं कि ये जो दवा है इसके क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों हर दवा के कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं, इसके भी हैं। देखिए जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपको उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे तो ऐसी कंडीशन में आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको पतले दस्त होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपके शरीर पे चकते रैशेज या दाने या खुजली होने लगे बहुत ज़्यादा तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। कई लोगों को कब्ज़ की प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकती है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होने लगे, लेटरिन टाइट होने लगे बहुत ज़्यादा, तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। या फिर आपको सिर में तेज़ दर्द बना रहे हमेशा, तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये दवा सूट ना हो तो फ़ौरन इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले एक बार नज़दीकी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।